वेलकम तो स्पेडारिंग डॉट कॉम दोस्तों मैं पंकचेन स्टॉप मार्केट की बारीकियां आपको सिखाने के लिए बात कर रहा हूँ तो इंट्राटने ट्रेडिंग में अगर आप सक्सेस्पूल होना चाहते हैं तो कहीं पर आपके दिमाद में ही बात है कि ये अनलिसिस का कोई जादू में समझ लिए अगर कोई आगे बढ़ना है तो असली प्रॉब्लम को पहचाने है असली प्रॉब्लम क्या है असली प्रॉब्लम यह है कि इस बाजार में इतनी तेजी से उधार चड़ा होते हैं और इतने सारे विकल्प आपके सामने हैं और जिस पे बड़ी आसानी से आप सवार हो सकते हैं तो एनेसी में लगबग 2-3,000 कंपनीज में डेली ट्रेड होता है जैसी आप स्क्रीन पे पहुंचते हैं आपने देखा कि अरे इसकी प्राइज ने बढ़ना शुरू किया उसी प्राइज ने नेचे उतरना शुरू किया और हम यह मानने लग जाते हैं कि अरे में नहीं कर पा तो वो जब आपके पास आता है तो आप हडबड़ी में कुछ भी करने लग जाते हैं तो आपकी प्रब्लम है ओवर ट्रेडिंग मैं आज आपको ऐसा तरीका बताऊँगा जिससे आप बड़ी आसारी से स्ट्रेस फ्री होंके ट्रेडिंग को एंजॉय करेंगे और पैसा त आपको यूट्यूब चेनल पर बता रहा है तो ऐसा नहीं कि आपने कोई नई चीज सुनने को मिल गई तो बस आप आपको मजा आया आपके मन का मनोरंजन हो गया तो आपको लगा चलो आपको लगा चलो कुछ भी कर लें क्योंकि आपका पेसा इनवाल है एक बार अगर गल स्क्रीनर्स का इस्तिमाल करें हमने वीडियो में इसे कई स्क्रीनर्स बता रहे हैं जिनका इस्तिमाल करके आप कंपेरिटिवली एक ठीक ठाक डिसेजन ले सकते आप बेस्ट स्टॉक को चुने ये ज़रूरी नहीं है आप जैसे शौट टम ब्रेकाउट के स्क्रीनर में को सबके चाट वाट एक नज़र डालों मैं याद रखने की बात नहीं कर रहा हूं लेकिन एक बार अगर नज़र डाल रखिए पांच स्टॉक पे भी जिसमें आपको hardly 10 मिट लग सकते हैं मैं आपको detailed technical indicators देखने की बात नहीं कर रहा हूं मैं नहीं बोल रहा हूं आपको आपको याद आ जाता है ये चीज की ये stock किस level पे खड़ा है जैसे project industries हमने देख लिया हमको पता लगा कि 170-180 का share था और बहुत दिनों से 60-70 रुपे के level में कहीं फसा हुआ था अभी भागना शुरू किया है तो ये 75 से 90-95 चला जाए ये कोई बड़ी बात नहीं है एक बा पर सेंट तक का movement आने की संभाव ना है संभाव ना हां guarantee की बात मत करना कई बार लोग ये पूछने लग जाते हैं कि सर guarantee है क्या है तो फिर मुझे वो वेनस डेका dialogue याद आ जाता है कि मैं क्या पंखा बेंच रहा हूं आप business जब करने आ रहा है तो इस शब्द से को परहजी कर लीजे क्योंकि कोई guarantee दे भी देना आपको लिख के stamp paper पर तो भी मत करना है काम बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनोंने किसी नए dealer dealer को या किसी scheme वाले सब्रोकर को ऐसे पैसा दी दिया दस लाग रुपिया पहले दो लाग दिया होगा दो लाग पर उसने दो महिने में 20% 30% का एक बार जब long correction आएगा तो तीन तो गए ऊपर से आपकी capital के दोलाग पी अंदर बुच जाएंगे और इससे भी बुरा यह होता है लोगों की पुरी-पुरी capital ही खत्म हो जाती है अगर आपको हमेशा ही अच्छा खाना खाना है तो खाना बनाना सीखना ही पड़ेगा चाहे पहले तीन दिन साथ दिन दस दिन कच्ची रोटी बने आड़ी-टेड़ी रोटी बने लेकिन उससे गुजरना ही पड़ेगा कोई ready-made solution की तरफ मच चाहिए तो मैं यह कह रहा था आपको कि आपने screener देखा सुबे एक trade किया आपको महाँ पे volume के साब से देख लिया आपको पताया कि यह stock ने अभी तीन दिन से चार दिन से कोई बहुत बड़ी rally ने दिखा दिया इसने आज चलना शुरू किया और यह काम किया है मैंने सुबह 9.40-9.50 मैं वापस आता हूं साड़े 10-11 बजे के आसपास तुम मुझे या तुम यह पता लगता है कि 54 का ऐसे लेट हुआ और यह 51 पे खड़ा या मुझे यह पता लगता है कि 55 से 58 पे जाके आपर सार्किट हो गया यह 15% प्लस है आप कंबन कर करता है कि चलो एक प्रॉफिट दिखाए तो एक टुकड़ा 20-25% प्रॉफिट करने कर लो सब कुछ कमफिटेबल करें एक बार आप आते नो चालिस पे दूसरी बार आप आते साड़े ग्यारा बजे के आसपास फिर दिन में 21 पे आते हैं और फिर आते तीन बजे जाता दे सब्सक्राइब को देखा पहले एक एसाइल को मैंने 90 में खरीदा था वो सिधा 103, 105, 106 दिखा रहा था मैं थोड़ा थोड़ा बेच रहा था आज सुभी मुझे दिखा 102 है मैंने खाली कर दिये थोड़े शेर नीचे दिखा 98 पे थोड़े खरीद लिये वापत 102 में बंद हो तो फिर बंदर जीसी गुलाटियां लगाना शुरू हो जाएगी वो नहीं करना है उमको हमको क्या करना है कि जो भी हो रहा है ठीक से हो जानने तो अगर गिरावटा आरे है तो गिरावट कुस्वान तक आ जाने तो मेरा 99 पे कोई share भी काया और वो गिरते गिरते 92 हो जाए तो हो जाए क्योंकि मेरी आधी quantity खाली होगी उसी पेसे से 99 में जिसको बेचा है उसको 92 में ले रहा हूँ लेकिन आपके मन में डर क्या है सर ये तो 103 था और 92 हो गया है तो 11 रुपे नीचे आ गया तो कहानी खतम थोड़ी होगी अभी आपने स्टॉक चुना की से सापस है क्योंकि वो short term breakout में है ना तो short term breakout में इस तरह की स्तित्या बंदी रहेगी कि वो पहले 90 से 103 105 गया फिर 92 आ गया और उसके बाद में 110 120 वहाँ चला गया अब इस प्रोसेस में टाइम भी तो लग सकता हां लग सकता 5 दिन का टाइम देने को राजियू मैं मुझे अगर 15 परसेंट कमाने के लिए 5 दिन का टाइम लेना पड़े तो क्या गलत बात है लेकिन हां अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे कोई दूसर अप्शन मिल गया इससे अच्छा स्टॉक मेरी नजर में आ गया है जिसमें मिचल फंड होल्डिंग भी अच्छी है पिर उसके स्कोर भी अच्छा है उसका और जाके मैं उसका डियूरेबिलिटी मोमेंटम वेलिवेशन स्कोर देख रहा हूं ट्रेंड लाइन डॉट कॉम है वह भी मुझे सही देख रहा है ब्रोकर रिपोर्ट भी थोड़ी वेटर है मतलब ब्रोकर रिपोर्ट जो एवरेज बताई मैंने ट्रेंड लाइन डॉट कॉम पे देखने को आप दूसरे वीडियो रेफर कीजिए न कई बार ऐसा सोचते हैं एकी वीडियो में सारी सीख लो इसमें कौन सी बुराई है आप जो भी काम कर रहे हो ना आपकी दुकान हो जौब हो या कुछ भी हो खेती हो आप हर रोज सीख रहे होते हैं कई बार तो ऐसा होता ठुकर खाके गलतियां लॉसेस से हम सीखते हैं या तो उसकी जरौत भी नहीं है अगर जिस गड़ सही हो सकती है यह सोचके उस पर प्रयोग कीजियो प्रयोग करके अगर सही निकले तो यह आगे बढ़िये तो मैं आपसे कह रहा था कि आपने देखा तो 92 आ गया है 92 पर आपने खरीद के रख लिया अब शौट टम ब्रेकाउट के स्क्रीनर में कई बार मेड़ेड इसमाल क नहीं यह तरीका अपलाए करके देखें तरीके में खास बात किया कही मैंने सुबह एक बार आये 10 मिर्ट के लिए स्क्रीन पे हो आपने अपना नेड़े लिया इस्टॉपलस लगाया छोड़ दिया फिर आप 11.30 बजे के आसपास आए आपने देखा क्या हुआ क्या हुआ इस चुटा मोटा फ्राफिट बुकिंग करना है कर लिजे अगर नीचे आ गया थोड़ी सी और वाइन करनी स्टॉपलस के नीचे स्टॉपलस ही ठोच लो चुका है वह नीचे चला गया माँ पर थोड़ी से बाइन कर नी 500 शेर भी चुके हैं और आपको लगता है कि सो या पर यह नहीं कि रहा हूं, आपको 500 शेर जो एसे लेट होगे पूरे-पूरे 500 शेर आप महां पर खरीद लेकिन 200 शेर हम उसमें खरीदना है, भई 54 का ऐसे लेट होगा, 51 पर खड़ा है, आपने महां पर 200 शेर खरीद ले, क्योंकि एक शर्त तो यहां पर ही कि शॉट टम ब्रे करते हैं, आपने महां पर ले लिए अब आपकी cost averaging थोड़ी better हो गई है, शाम तक आके देखते हैं, एक बीस पर आके देखा, आपको नजर आ रहा है कि 57 खड़ा है, आपने थोड़ा profit book कर लिया है, और फिर by the end of the day आपको नजर आ रहा है कि आपर circuit होगे, आप पर circuit होगे है circuit बहुत अच्छा है, तो आप आज मत बेचिए, अगर आपको फिर भी डर लगता है, कभी कभी ऐसा होता है कि आपर circuit लगा है, आपको लगा कि circuit पे रहेगा, कल सुब़े उपर पुलेगा, लेकिन पता नहीं कब धाई-तीन बज़े कि आज पार circuit ओपन होगया, आप हो गई नहीं, आप ये 60 circuit पे बंद रहा पूरे दिन, तो हो सकता, अगले दिन 63-64 पुलेगा, तो मौलूम भी नहीं पड़ेगा, आपको कभ 54 का खरीदा हुआ, स्टॉक 64 में विक रहा है, आप 20% प्रॉफिट कमा पा रहे हैं, बड़ी आसानी से या भी ये जो तेजी का द 13,000, 13,100, 13,200 हो जाएं, तो फिर भी तिरे अपनी quantity कम करते जाएं, फिर अगले dip के बाद वापस quantity बढ़ाएंगे, नहीं तो जो कुछ चोश में हम क्या करते हैं, जैसे जैसे फाइदा होता जाता है, वैसे वैसे quantity है और volume बढ़ाते जाते हैं, फिर बाजर जब एक ही बार correct होगा, तो आपने 1000 share की quantity पे फाइदा कमाया और 2000-3000 share की quantity पे loss कर लिया, तो कुल जमा आपके पास loss ही कठा हो जाएगा, तो जब जब आपको profit मिलता जाए, अपने volume को कम करते जाएं, तो दोस्तों ये तरीका आपना के देखें, ट्रेडिंग में, इंटराडे ट्रेडिंग म जब आपने इसा कर लिया, तो आपको पता लगेगा, कि बीच बो देने के बाद में, अब आपको कुछ नहीं करना होता है, तो सबसे अच्छी चीज क्या होती है, एक बार सही ने लेने के बाद में, थोड़े समय के लिए, बिल्कुल छोड़ देना ही अच्छा होता है, त तो मैं अधिकतर केसे में आपको बताता हूँ, कि जहां आप सामने होते हजार रुपे कमा सकते थे, तो हो सकता आपको दो या धाही हजार रुपे का प्रॉफिट मिलेगा, एक बार करके देखना फिर हम बात करते हैं, speedearning.com, तीन कोर्सेज, वीडियो कोर्सेज का आफर च साथ में आप काम करेंगे, तो possibility है, कि हो सकता इन दो महिने में आपने जो free pay की है, उसका तीन चार गुना आप profit पड़े, आराम से बना पाएं, और या तो 70,006 मन्त की training है, तो हमारे साथ ही काम करने वाले layer market में, दोस्तों सीखते रहें, तसा बनाते रहें, ये मोका जो आप तयार नहीं थे, तो आपने market में participate किया तुसे ही, लेकिन आपके पास थे 50,00,00,00,00,00,00,00 अगर डबल भी हो गए, तो आपको कुछ नहीं मिला, आपकी capital का 10% भी return नहीं निकल के आप आ रहा है, तो अपने पसीने की कमाई को अगर ठीक से बाजार में लगाना है, तो